हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं मेरे जीनियस? जीनियस मेंटर क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लेके आए हैं क्लास 6 मैथमेटिक्स का chapter number 1 knowing our number का लेक्चर नंबर 6। चलिए नए उमंग और जोश के साथ शुरू करते हैं आज का नया लेक्चर, लेक्चर नंबर 6। हाँ जी, इससे पहले वाले लेक्चर्स में हमने क्या किया था, आपकी जो एक्सरसाइज 1.1 है, इससे पहले जितना भी पोर्शन था हमने वो सारा का सारा कवर कर लिया था। उसमें हमने क्या किया था, नंबर नेम पढ़े थे, यूज ऑफ कॉमास करा था कि नंबर्स को कैसे बनाना है, ये सारी चीज़ें हमने वहाँ पे डिस्कस की थी। Ascending order, descending order, increasing, decreasing, ये सारी की सारी चीज़ें हमने कवर कर ली थी, है ना। तो आज हम क्या करेंगे, आपकी जो एक्सरसाइज 1.1 है, आपके एक्सरसाइज 1.1 को आज हम कंप्लीट करेंगे, अच्छे से समझेंगे, ठीक है। आप सभी के सभी क्या करोगे, अपनी बुक साथ में खोल लो, नोटबुक पेन लेके बैठो, पहले खुद से क्वेश्चंस करने की ट्राई करना है। अगर नहीं हो तो आपको वीडियो कंटिन्यू करनी है, मतलब आपको अपना आंसर मैच करने के लिए भी वीडियो तो देखनी पड़ेगी पूरी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, आज के लेक्चर का पहला क्वेश्चन। क्या बोलता है ये क्वेश्चन, फिलिंग द ब्लैंक्स। आपको फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए हैं, आपको इसके अंदर फिल करना है। इसने बोला है 1 lakh equals to dash 10,000, ठीक है। इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि 1 लाख क्या होता है। आप देखो 1 लाख लिखते हैं पहले, है ना, 1 लाख बन गया। देखो ones, tens, hundred, thousand, 10,000 और 1 लाख, ठीक है, बन गया 1 लाख ये। तो इसने बोला है कि 1 lakh equals to dash 10,000। अब यहाँ पे क्या कर लो आप, 10,000 भी लिख लो। 10,000 कैसे लिखेंगे, 10 और 1000 मतलब 3 0, तो क्या बन गया आपका 10,000। ये 1 लाख बन गया, वो आपका क्या बन गया, 10,000 बन गया। अब आपको बताना है कि इसमें कितने, इसके बीच में क्या आएगा। देखो यहाँ पे कितने जीरो, 1 2 3 4, यहाँ पे 1 2 3 4 5। इससे यहाँ तक पहुंचने के लिए आपको एक जीरो चाहिए, तो आप क्या लिख दोगे, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका 10। अगर आप 10 को 10,000 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, 1 लाख आ जाएगा, ठीक है, 1 लाख आ जाएगा आपके पास, ठीक है। समझ में आया आपको? मैंने क्या बोला, अगर आप 10,000 को 10 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपके पास क्या आंसर आ जाएगा, 1 लाख आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे फिलिंग ब्लैंक्स के अंदर क्या आएगा, 10। 1 लाख जो 1 लाख हो किसके इक्वल हो गया, 10 मल्टीप्लाई में 10,000, ठीक है, 10 10,000 के इक्वल हो गया 1 लाख, ठीक है। समझ में आ गया आपको ये बात? पहला फिलिंग द ब्लैंक्स क्लियर हो गया। चलो दूसरे में चलते हैं। 1 मिलियन, अब 1 मिलियन के कितना होता था, मैंने आपको बताया था जो इंटरनेशनल सिस्टम होता है उसके अकॉर्डिंग क्या करते हैं, वन, वन मिलियन लिखते हैं, और वन मिलियन क्या होता है, टेन लाख होता है, है ना। हमने बात सीखी थी जो वन मिलियन होता है वो क्या होता है, टेन लाख होता है। तो यहाँ पे लिख दो आप, सिंपल सी बात है, मतलब कि सिक्स जीरो लगा दो, one two three four five and six, तो क्या बन गया आपका, टेन मिलियन बन गया, ठीक है। इसमें बोला ten million equals to dash hundred thousand. अब यहाँ पे आप हंड्रेड थाउजेंड लिख दो, देखो हंड्रेड थाउजेंड लिखते हैं, हंड्रेड और उसके बाद थाउजेंड थ्री जीरो, ठीक है, समझ में आया आपको। तो क्या बन गया आपका, ये वन मिलियन बन गया और ये आपका क्या बन गया, हंड्रेड थाउजेंड। देखो यहाँ पे कितनी गिनती है, one two three four five, यहाँ पे कितने हैं, फाइव जीरो है, यहाँ पे one two three four five six, यहाँ पे सिक्स जीरो है। अब यहाँ से यहाँ जाने के लिए आपको एक जीरो की कमी है, मतलब कि इसको भी आपको करना, क्या करना पड़ेगा, टेन से मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा आपका, इस फिलिंग the blanks के अंदर भी क्या आ जाएगा आपका, टेन। तो one million equals to ten hundred thousand, ठीक है, टेन हंड्रेड थाउजेंड किसके इक्वल होता है, वन मिलियन के, ठीक है, समझ में आया आपको। अगर इसको आप टेन से मल्टीप्लाई कर दोगे, सॉरी इसको अगर आप टेन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आप कहाँ पहुंच जाओगे, यहाँ पे पहुंच जाओगे, ठीक है, समझ में आया आपको। अब इधर देखो वन करोड़, अब वन करोड़ लिखना है तो मतलब कैसे क्या करोगे इसमें, seven zero, one two three four five six and seven. देखो ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh और वन करोड़, ठीक है। अब क्या करना है आपको, वन करोड़ में बताना कितने टेन लाख होंगे। अब टेन लाख लिख लो, one two three four five and six. देखो ones tens hundred thousand ten thousand lakh और टेन लाख, ठीक है। आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ जाना है, यहाँ से यहाँ जाना है, यहाँ पे कितनी जीरो है, यहाँ पे देखो दो चार पाँच छह, यहाँ पे कितनी जीरो है, सिक्स है, और यहाँ पे सेवन जीरो है। सिक्स से सेवन जाने के लिए आपको वन जीरो चाहिए, तो मतलब क्या करना पड़ेगा आपको, टेन से मल्टीप्लाई। तो आपको पता चल गया कि भाई यहाँ पर भी क्या आएगा, टेन आएगा। तो मतलब वन करोड़ किसके इक्वल हो गया, टेन टेन लाख के, ठीक है, समझ में आया आपको। जो आपका वन करोड़ है वो किसके इक्वल हो जाएगा, टेन टेन लाख के, ठीक है, समझ में आया। आपको क्या करना पड़ेगा, टेन लाख को टेन से अगर मल्टीप्लाई कर दोगे तो आप किसके पास पहुंच जाओगे, वन करोड़ के पास, ठीक है, समझ में आया। अब वन करोड़ बोला है कितने मिलियन के इक्वल है, देखो वन करोड़ लिख लो, ये फिर से लिख, यहाँ लिखा ही पड़ा है, ठीक है, ये आपके पास लिखा हुआ है वन करोड़। आपने बोला कि इसमें कितने मिलियन होंगे, मिलियन मतलब क्या होता है, दस लाख होता है, पता है आपको। मिलियन यहाँ पर आप टेन लाख लिख लो, ये आपका होगा टेन लाख। आपको यहाँ से यहाँ जाने के लिए कितने जीरो की जरूरत है, देखो यहाँ पे काउंट करो, one two three four five six seven, यहाँ पे क्या है सेवन है और यहाँ पे सिक्स जीरो है। सेम यही सिचुएशन है, बस ये जो आपका हंड्रेड थाउजेंड है या फिर आप बोल सकते हो टेन लाख, टेन लाख देखो टेन लाख और वन मिलियन सेम चीज है। टेन लाख बोलते हैं इंडियन सिस्टम के अंदर और वन मिलियन किसके अंदर बोलते हैं हम, इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर। तो सेम यहाँ पे इसको क्या करना पड़ेगा आपको, टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो आप कहाँ पहुंच जाओगे, मिलियन के पास, ठीक है। मतलब one crore equals to ten million, ठीक है, समझ में आया। वन करोड़ किसके इक्वल हो जाएगा, टेन मिलियन के। अब यहाँ देखो वन मिलियन कितने लाख के इक्वल है बताओ। अब वन मिलियन लिख लो, वन मिलियन मतलब दस लाख है ना, ठीक है। देखो हो गया one tens hundred thousand ten thousand lakh, एक रह गया टेन लाख, ठीक है, समझ में आ गया। तो टेन लाख मतलब वन मिलियन और यहाँ पर लिख लो लाख, देख लो two three four and five, ये क्या बन गया आपका लाख बन गया। अब देखो यहाँ से यहाँ जाने के लिए आपको कितनी जीरो की जरूरत है, एक जीरो की, तो क्या करोगे इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो मतलब one million is equals to ten lakh, ठीक है, समझ में आ गया। One million is equals to ten lakh, one lakh is equals to ten ten thousand, one million is equals to ten hundred thousand and one crore is equals to ten ten lakh और one crore is equals to ten million और one million is equals to ten lakh, ठीक है, समझ में आया आपको सबको फर्स्ट क्वेश्चन। ओके, अब सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड वाला क्वेश्चन क्या बोलता है, place commas correctly and write the numerals, ठीक है। आपको ये यहाँ पे वर्ड्स में दिया गया है, नंबर नेम की फॉर्म में आपको दिया गया है, आपको क्या करना है इसको न्यूमेरिकल वैल्यू में लिखना है, इसको maths की फॉर्म में लिखना है और क्या करना है आपको कॉमास को सही प्लेस में लगाना है, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि कॉमा कैसे लगाते हैं, मैंने आपको कहा था जब भी इंडियन सिस्टम के अंदर हम कॉमा लगाते हैं तो क्या करते हैं, देखो मैं एक एग्जांपल ले लेती हूँ, two three seven eight nine five six. तो आप इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग हम कॉमा कैसे लगाएंगे, पहले थ्री के बाद फिर टू और फिर टू, थ्री टू टू के बाद इंडियन सिस्टम के अंदर कॉमा लगाते हैं। और जब इंटरनेशनल सिस्टम की बात आती है तो आप क्या करोगे, इस कॉमा को कैसे लगाओगे, देखो मैं यहाँ एग्जाम्पल ले लेती हूँ। आप क्या करोगे, इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग आपको थ्री थ्री के बाद कॉमा लगाना होता है, थ्री थ्री के बाद, ठीक है। ये सारी बातें आपको मैं प्रीवियस लेक्चर के अंदर अच्छे से समझा चुकी हूँ, ठीक है, इसलिए हम एक्सरसाइज के आगे एक्सरसाइज में बढ़े हैं। तो आपको सारे के सारे कॉन्सेप्ट माइंड में होने चाहिए, तभी आप क्या कर पाओगे, एक्सरसाइज को अच्छे से सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। समझ में आ गया आपको, ठीक है। तो चलो पहले इसका ए पार्ट करते हैं। ए पार्ट क्या बोलता है, seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven. इसको वर्ड्स में लिखना है, लिखते जाओ जो जो बोला है। सेवेंटी थ्री लाख तो हमने लिख दिया भाई सेवेंटी थ्री लाख। आगे seventy five thousand, seventy three lakh seventy five thousand, ठीक है भाई। आगे three hundred seven, three hundred seven, तो इसको हमने वर्ड्स में लिख दिया है ना।
ठीक है, ये तो पता होगा आपको। सबसे पहले क्या आता है, वंस, फिर टेंस, फिर हंड्रेड, फिर थाउजेंड, फिर टेन थाउजेंड, फिर लाख, फिर टेन लाख, है ना, ऐसा ही आता है। पहली वाली टर्म क्या होती है, पहले वंस, फिर टेंस, फिर हंड्रेड, फिर थाउजेंड, फिर टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड के बाद लाख, लाख के बाद टेन लाख, फिर वन करोड़, फिर टेन करोड़, ऐसे ही आगे चलता रहता है। ठीक है, तो आपको, आपको पास नंबर मिल गया, आपने जो आपको नंबर नेम की फॉर्म में लिखा हुआ था आपने उसको नंबर्स की फॉर्म में लिख दिया। अब क्या करना है, आपको कॉमा लगाना है। आप कैसे कॉमा लगाओगे, बस सिंपल सी बात है, तीन के बाद और फिर दो के बाद, तो आपको इसका ये आंसर आ गया। ठीक है, समझ में आया आपको। चलिए बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट क्या बोलता है, नाइन करोड़। ठीक है भाई, लिख देते हैं नाइन करोड़ लिख दिया, यहाँ पे नाइन लिख दो। फिर लिखा है फाइव लाख। देखो नाइन करोड़ के बाद सीधा फाइव लाख आ गया, तो यहाँ पे इसने कौन कौन सी चीजें नहीं लिखी हुई है, टेन लाख वाली पोजीशन नहीं लिखी बताई इसने, तो उसके नाम की जीरो लगा देंगे। ठीक है, क्या बोला मैंने, नाइन करोड़ बोला इसने, हमने लिख दिया। उसके बाद ये सीधा फाइव लाख में पहुंच गया। फाइव लाख से पहले क्या आता है, टेन लाख आता है। टेन लाख इसने बोला नहीं, तो क्या उसके नाम की क्या हो जाएगी, जीरो लग जाएगी। ठीक है, फिर लिखा इसने फोर्टी वन, सीधा फोर्टी वन लिख दिया ना, इसने ये बताया टेन थाउजेंड ना थाउजेंड ना हंड्रेड, तो इन सब के नाम की भी क्या लग जाएगी, जीरो। ये लग गया आपके टेन थाउजेंड के नाम की जीरो, ये थाउजेंड के नाम की जीरो, ये हंड्रेड के नाम के जीरो, उसके बाद फोर्टी वन तो आपके पास है ही। ठीक है, तो ये नंबर बन गया, इस नंबर नेम से आपका ये नंबर बन गया। ठीक है, दोबारा से बताती हूँ, देखो नाइन करोड़, नाइन करोड़ लिख दिया भाई। फिर इसने बोला फाइव लाख, फाइव लाख लिख दिया, पर टेन लाख कहाँ गया, तो उसके नाम के हम क्या कर देंगे, जीरो लगा देंगे। ठीक है, फिर फोर्टी वन बोल दिया डायरेक्ट, हमने फोर्टी वन लिख दिया, पर इसके बीच के नंबर्स कहाँ गए, तो जब उसके बीच के नंबर्स ना बोले तो उसका मतलब आपको क्या करना है, उसके बदले जीरो लगा देना है, तो फोर्टी वन। ठीक है, इसको लिख दिया। अब दूसरा काम क्या करना है, हमें कॉमास लगाने हैं, तो कॉमा लगा दो भाई, सिंपल। थ्री के पहले थ्री में लगेगा, फिर टू और उसके बाद टू, तो ये क्या बन गया, nine lakh sorry nine crore five lakh forty one. ठीक है, सिंपल, क्लियर होगी बात। ओके, अब सी पार्ट क्या बोलता है, सेवन करोड़, तो लिख दो भाई, सबसे पहले सेवन करोड़ लिख दो, सेवन लिख दिया हमने। फिर बोला फिफ्टी टू लाख, ठीक है, सेवन करोड़ के बाद फिफ्टी टू लाख बोला इसने, हमने लिख दिया भाई, ठीक है। अब twenty one thousand, twenty one thousand भी लिख दिया। आगे क्या बोला इसने, थ्री हंड्रेड टू, इसमें सारे वर्ड्स बोले इसने, तो हमने सारा कुछ लिख दिया, थ्री हंड्रेड टू, ये नंबर बन गया। इस नंबर नेम से ये आपको नंबर मिल गया। अब क्या करना है, दूसरा काम आपको कॉमा लगाना है, तो सिंपल को कॉमा लगा लो, यहाँ पे थ्री के बाद फिर टू के बाद फिर टू के बाद, है ना। इंडियन सिस्टम में हमने क्या बोला था, कि पहले बोलते तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, पहले उन्होंने सोचा कि तीन तीन के बाद लगाएंगे, है ना, उसने बोला पहले तीन के बाद लगा दिया, फिर बोला ना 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 ऐसे काम नहीं चलेगा, तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा होता है, हम तो दो दो के बाद लगाएंगे, तो तीन दो दो। और इंटरनेशनल सिस्टम में क्या लगाते हैं, तीन तीन के बाद कॉमास लगेंगे, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था, पहले थ्री नंबर्स के बाद फिर थ्री से, ठीक है। और हमेशा काउंट कहाँ से करना है आपको, यहाँ से राइट से आपको काउंट करना है डिजिट्स को, ठीक है, one two three comma one two three comma, ठीक है, समझ में आया आपको? ओके, अब डी पार्ट क्या बोलता है, 58 मिलियन। देखो मिलियन को देखते ही आपको समझ जाना चाहिए कि अब आपके पास क्या आ गया है, इंटरनेशनल सिस्टम आ गया है, ठीक है। क्या बोला मैंने, जब आपके पास स्टेटमेंट के अंदर मिलियन लिखा हुआ आ जाए तो आप समझ जाओगे कि आपको किसको कैसे करना है, किसके अकॉर्डिंग करना है, इसको इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग करना है, ठीक है। तो देखो 58 मिलियन मैंने आपको समझाया था ना कैसे लिखते हैं, थ्री थ्री की फैमिली बनी होती है इनमें, ठीक है। 58 मिलियन लिख लिया, 423,000, ठीक है। 4 क्या लिखा हुआ है, 423,000, उसके बाद 2, फिर इसका सीधा 2 लिख दिया, मतलब 002, ठीक है। फिर 3 के बाद कोमा, 3 के बाद कोमा, ये बन गया आपका नंबर। समझ में आया आपको? दोबारा से आपको याद दिलवा देती हूँ, जब हम इंटरनेशनल सिस्टम करते हैं तो हम क्या करते हैं, जो हमारे पास थ्री थ्री की फैमिली होती है उसमें ना, हमने कहा था थ्री थ्री की फैमिली होती है इंटरनेशनल के पास, इसमें भी 3 वर्ड्स रहेंगे, इसमें भी 3 रहेंगे और यहाँ पे भी 3 रहेंगे, ठीक है। हमने कहा था इस फैमिली का सरनेम है मिलियन और इस फैमिली का सरनेम हमने कहा था 1000 है और इसका वंस फैमिली के अंदर आता है ये, ठीक है। तो देखो 58 मिलियन, ठीक है भाई, मिलियन फैमिली का ये 58 मिलियन लिख दिया। फिर क्या था आपके पास 423, फोर, 423 साथ में क्यों 1000 फैमिली का था इसलिए इसके पीछे क्या लगा दिया, इसका सरनेम लगा दिया 1000, ठीक है। ये 1000 फैमिली से बिलोंग करता था, मतलब इनका सरनेम 1000 था, इसलिए 423 के बाद क्या लगा दिया, 1000 लगा दिया। उसके बाद सीधा 2, ठीक है, उसके बाद 2 लिखा तो बीच में वर्ड्स नहीं लिखे इन्होंने, तो उसका मतलब उसके नाम की 0, ठीक है। समझ में आ गया आपको अच्छे से? आगे, ओ सॉरी, इसमें लिखा हुआ है 2 के बाद क्या लगा 202, तो यहाँ पे ऐसे लिख सकते हो 202, तो ये इस तरीके से लिख लो। अगर सिर्फ 2 लिखा होता तो 2 जीरो लग जाती, ठीक है। समझ में आया आपको, क्लियर हो गया। तो ये क्या बन गया आपका 58 मिलियन फोर्टी टू, फोर्टी टू, ए, फोर हंड्रेड ट्वेंटी थ्री थाउजेंड और 202 और थ्री थ्री के बाद कोमा, ठीक है, क्लियर हो गया बात। चलो आगे 23 लाख, 23 लाख लिख दो, ठीक है, अब आगे बोला है thirty thousand, thirty thousand, twenty three lakh thirty thousand ten. अब सीधा टेन बोल दिया, थर्टी थाउजेंड के बाद हंड्रेड नहीं लिखा है ना, तो हंड्रेड के नाम की जीरो और यहाँ पे टेन। ठीक है, थ्री थ्री के बाद थ्री और टू के बाद कोमा। ठीक है, समझ में आया आपको? एक दोबारा से फटाफट फटाफट से बता देती हूँ कि देखो पहला जो पार्ट है, ए पार्ट है, वो इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग है, तो सीधा लिख दिया आपने seventy three lakh, seventy three lakh, seventy five thousand, seventy five thousand लिख दिया, थ्री हंड्रेड सेवन। ठीक है, थ्री टू टू के बाद कॉमा लग गया। Nine crore five lakh forty one, ठीक है, nine crore forty, nine crore five lakh forty one. बाकी जो नंबर्स नहीं दिए हुए थे उनके नाम की जीरो लगा दी। ठीक है, फिर seven crore fifty two lakh, seven crore fifty two lakh, फिर उसके बाद क्या लिखा हुआ था twenty one thousand three hundred two, तो वो आपने ऐसे लिख दिया और इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग कोमा लगा दिया थ्री टू टू के बाद। ठीक है, फिर मैंने आपको बोला था मिलियन देखते ही आपको समझ जाना है कि कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, इंटरनेशनल फैमिली से बिलोंग करता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, इसको थ्री थ्री के बाद आपको क्या करना है, कोमास लगा देने हैं, और ये लास्ट वाला मैंने अभी आपको समझा ही दिया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, insert comma suitably and write the names according to Indian system of numeration. ठीक है, आपको क्या करना है, आपको ये कुछ नंबर्स दिए गए हैं, इसको क्या करना है, आपको कोमास लगाना है इसमें इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग, और इनको नंबर नेम की फॉर्म में लिखना है, वर्ड्स में इसको लिखना है। चलो पहला पार्ट करते हैं, ए पार्ट क्या लिखा हुआ है, eight seven five nine five seven six two. सबसे पहले कोमा लगा लेते हैं, थ्री, थ्री के बाद कोमा, फिर टू के बाद कोमा और फिर टू के बाद कोमा। ठीक है, अब इसको लिख लो, कैसे लिखोगे देखो, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh और ये वन करोड़। तो क्या बन गया, एट करोड़। क्या बन गया ये, एट करोड़। आगे देखो सेवेंटी फाइव लाख, क्या बन गया, सेवेंटी फाइव लाख। अब उसके बाद देखो fifty seventy, seventy five lakh ninety five thousand, क्या है, ninety five thousand, ninety five thousand seven hundred sixty two, क्या बन गया, सेवन हंड्रेड सेवन। साथ साथ लिखो सभी, seven hundred sixty two. ठीक है, समझ में आया आपको? क्लियर हो गया पहला पॉइंट। आपको पहले वीडियो पॉज करनी है, ठीक है, पहले खुद से क्वेश्चन ट्राई करना है कि आपसे हो जाए, ठीक है, उसके बाद आपको वीडियो देखनी है कि आपने जो करा है वो सही किया है या फिर नहीं किया है, ठीक है। और जिससे नहीं हो रहा है वो साथ साथ समझे और साथ साथ अपने नोटबुक में इसको लिखते जाए। अब बी पार्ट देखो, बी पार्ट में क्या दिया दिया हुआ है आपको, eight five four six two eight three. सबसे पहले कोमा लगाना है इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग, तो पहले थ्री के बाद कोमा, फिर टू के बाद, ठीक है। अब इसको लिख दो, क्या बन गया देखो, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh और टेन लाख। तो एटी फाइव क्या बन गया, एटी फाइव लाख, ठीक है, एटी फाइव लाख। उसके बाद देखो, उसके बाद क्या लिखा हुआ है, एटी फाइव लाख के बाद फोर्टी सिक्स थाउजेंड। इन दोनों को एक साथ पढ़ना है और इन तीनों को एक साथ पढ़ना है, फोर्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, फोर्टी सिक्स थाउजेंड। आगे देखो फोर्टी सिक्स थाउजेंड के बाद क्या लिखा हुआ है, टू हंड्रेड एटी थ्री। क्या लिखा हुआ है, two hundred, two hundred eighty three, ठीक है। समझ में आया आपको? बी पार्ट समझ में आ गया। चलो अब सी पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। सी पार्ट क्या बोलता है आपका, इसमें लिखा हुआ है nine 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 zero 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 four six. सबसे पहले क्या करना है आपको, कोमा लगाना है, वो भी इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग। तो पहले तीन के बाद, फिर दो के बाद और फिर दो के बाद। तो आप कैसे पढ़ेंगे, इसको अकेला पढ़ेंगे, इसको, इन दोनों को साथ में पढ़ेंगे, इनको साथ में और इन तीनों को साथ में। तो देखो क्या बन गया, नाइन करोड़। क्या बन गया ये, नाइन करोड़। अब आगे देखो क्या बन गया, नाइनटी नाइन लाख। क्या बन गया, नाइनटी नाइन लाख, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब देखो, अब थाउजेंड के नाम के जीरो जीरो है तो इसको हम पढ़ेंगे नहीं, हंड्रेड के नाम की भी जीरो है तो सीधा क्या लिख देंगे अब हम, फोर्टी सिक्स। क्या लिख देंगे सीधा अब हम, फोर्टी सिक्स, ठीक है, समझ में आया आपको। यहाँ पे आपके टेन थाउजेंड और थाउजेंड और हंड्रेड की जगह आपको जीरो जीरो दिखा लिखा हुआ था, तो इसको आप लिख तो सकते नहीं हो, तो आप क्या लिखोगे, nine crore ninety nine lakh forty six, ठीक है, क्लियर हो गया आपको। चलिए डी पार्ट करते हैं इसका। डी पार्ट क्या बोलता है, देखो nine eight four three two seven zero one, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है आपको, कोमास लगाने हैं। तो मैंने क्या कहा था इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग, पहले तीन के बाद कोमा, फिर दो के बाद कोमा और उसके बाद दो के बाद कोमा, ठीक है। तो देखो क्या बन गया, इसको अकेले पढ़ना है, इन दोनों को साथ में पढ़ना है, इन दोनों को साथ में पढ़ना है और इन तीनों को साथ में पढ़ना है। जो हम पढ़ेंगे उसको हम लिख देंगे, ठीक है। तो देखो क्या बन गया, फिर से क्या बन गया, नाइन करोड़, ठीक है। नाइन करोड़ के बाद क्या है, एटी फोर लाख, क्या बन गया, एटी फोर लाख। और उसके बाद थर्टी टू थाउजेंड, क्या बन गया, thirty two thousand. Thirty two thousand के बाद सेवन हंड्रेड वन, क्या बन गया, सेवन हंड्रेड वन, ठीक है। समझ में आ गया आपको कैसे कैसे नंबर लिखने हैं आपको, ठीक है, समझ में आया नंबर्स को कैसे नंबर्स नेम में लिखने हैं और कैसे कैसे कॉमास पुट करने हैं अकॉर्डिंग टू इंडियन सिस्टम, ठीक है। चलिए आगे, okay, question number four. Question number four क्या बोलता है आपका, insert comma suitably and write the names according to international system, ठीक है। अब इनका नाम लिखना है आपको इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए करते हैं पहला पार्ट। पहला पार्ट क्या बोलता है, seven eight nine two one zero nine two. सबसे पहले कोमा लगाना है, कोमा कैसे लगेगा, तीन तीन तीन, ठीक है, तीन तीन की फैमिली में इनके अंदर कोमा लगता है। तो पहला कोमा वन टू थ्री यहाँ लग गया, फिर अगला कोमा वन टू थ्री यहाँ लग गया, ठीक है, समझ में आया आपको। फिर मैंने कहा था इनको तीन तीन की उसमें पढ़ते हैं ना, ये देखो तीन तीन की फैमिली में डिवाइड कर लो, ठीक है। हमने कहा था ये वंस फैमिली से बिलोंग करते हैं, ये थाउजेंड फैमिली से बिलोंग करते हैं, और ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, मिलियन वाली फैमिली से बिलोंग करता है। तो आप इसको कैसे लिखोगे, सेवेंटी एट मिलियन, क्या लिखोगे, सेवेंटी एट, सेवेंटी एट मिलियन, ठीक है। अब कैसे पढ़ोगे, नाइन हंड्रेड ट्वेंटी वन, ठीक है, नाइन हंड्रेड ट्वेंटी वन, उसके बाद उसका सरनेम कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, ये थाउजेंड वाली फैमिली से, तो क्या हो गया नाइन हंड्रेड ट्वेंटी वन थाउजेंड, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, nine hundred, nine hundred twenty one, twenty one thousand, ठीक है, क्योंकि ये थाउजेंड वाली फैमिली से बिलोंग करता है। उसके बाद देखो जीरो यहाँ पे लिखा नाइन हंड्रेड ट्वेंटी वन थाउजेंड, अब यहाँ पे इसको तो पढ़ नहीं सकते जीरो को, तो सीधा क्या हो जाएगा नाइन्टी टू, ठीक है, क्या हो जाएगा नाइन्टी टू।
क्लियर हो गया आपको ये क्वेश्चन? ओके, चलिए अब बी पार्ट करते हैं। पहले आप खुद से करेंगे सारे के सारे, सबके सब जल्दी से वीडियो पॉज करो, उसके बाद खुद से ट्राई करना है, ठीक है। अगर नहीं होगा तो देखना है और फिर आपको अपना आंसर मैच करने के लिए वीडियो कंटिन्यू देखनी है। देखो सबसे पहले कोमा लगाएंगे कैसे, 3 एंड 3, 3 3 के उसमें लगा दिया हमने कोमा, ठीक है। देखो 1 2 3 comma 1 2 3 comma and then last में बच गया 7। तो आप इसको कैसे पढ़ोगे, 7 मिलियन, ठीक है। क्या बन गया अब ये 7 मिलियन, क्योंकि ये मिलियन फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। उसके बाद 452,000, क्या four hundred, four hundred fifty two, four hundred fifty two, उसके बाद इसका सरनेम 1000, ठीक है। और उसके बाद क्या लिखेंगे, 283, क्या लिखेंगे, 283, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए सी पार्ट करते हैं। सी पार्ट क्या बोलता है इसका, 9 9 9 8 5 1 0 2, ओके। क्या करना है, कोमा लगाना है, 1 2 3 कोमा 1 2 3 कोमा, ठीक है। तो अब इसको कैसे पढ़ेंगे, 99 मिलियन, क्या बन गया, 99 मिलियन। उसके बाद देखो क्या बनेगा, नाइनटी नाइन हंड्रेड एटी फाइव, क्या बनेगा, 985, और साथ में क्या लगेगा, 1000, क्योंकि ये 1000 फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। और उसके बाद क्या लिखेंगे, 102, क्या लिखेंगे, वन हंड्रेड, 102, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए अब ऐसे ही डी पार्ट करते हैं। डी पार्ट क्या बोलते हैं, 480, 480, 49831, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है आपको, कॉमा लगाना है, तो 1 2 3 कोमा 1 2 3 कोमा, तो पहले इन दोनों को साथ में, इन तीनों को साथ में और इन तीनों को साथ में, तो क्या बोलेंगे, 48 मिलियन। क्या हो गया आपका ये, 48 मिलियन।
उसके बाद देखो अब यहाँ पे हंड्रेड वाली जगह में जीरो है तो फोर्टी नाइन थाउजेंड, क्या आ गया? फोर्टी नाइन थाउजेंड, क्योंकि कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है ये? थाउजेंड वाली फैमिली से, तो लिख देंगे फोर्टी नाइन थाउजेंड। उसके बाद एट हंड्रेड थर्टी वन, क्या लिखेंगे? एट हंड्रेड थर्टी वन। ठीक है, क्लियर हो गया। यहाँ पे आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। ठीक है, आपकी एक्सरसाइज वन पॉइंट वन एकदम कंप्लीट होती है। अभी तक जितना हुआ है आपको अच्छे से करना है। इससे रिलेटेड आपको जितने भी क्वेश्चंस मिले, कहीं से मिले, वो सारे के सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से कर लेने हैं। ठीक है बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आपके नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करेंगे, वन पॉइंट वन के बाद जो आपका मटेरियल है, कंटेंट है, उसको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद हम वन पॉइंट टू एक्सरसाइज करेंगे। ठीक है, आप लोग तब तक इसको अच्छे से पढ़िए, जितने क्वेश्चंस करवाए हैं उसकी बार बार प्रैक्टिस कीजिए, और आपको और भी क्वेश्चंस मिले तो उनकी प्रैक्टिस कीजिए, या फिर आप खुद से क्वेश्चन बना के उनकी प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.